कि हेलो फ्रेंड नमस्कार मैं है अब सब्सक्राइब करेंगे दोस्तों आज इस वीडियो में डिसक्स करेंगे इसके मोस्ट इंपॉर्टन जो कोशन है इस बार एक्जाम में जो कोशन आ सकते हैं जिनके आने की संबाबना है उन सारे कोशन को हम यहां पर डिसक्स करेंगे यहां पर मैं आपको पीडियाप भी प्रोवायड करूँगा ठीक और कौन कोशन है वो आप यहां पर देख लेज़िए आप इसको नोट भी कर सकते हैं या पीडियाप डैनोट करके उसको आप कहीं सॉल्ल भी कर सकते हैं देखे मैं आपसे यह कहना चाहूंगा कि यह जितने भी कोशन हैं इन सारे कोशन को आप अभी खुद करने की कोशिश कीजिए क्योंकि अभी आप जितना खुद से करेंगे वही आपका होगा आप देख के करेंगे या कहीं से चेप के करेंगे तो वो आपका नहीं होगा क्योंकि ये सारे NCRT कोशन से ये NCRT से मिलता जुलता कोशन है तो आपने पूरे साल पढ़ा है आपने कितना पढ़ा है वो चेक करने के लिए आप इन सारे कोशन को इसको solve कीजिए टाइम निकालने के बाद इसको solve कीजिए अगर इन सारे कोशन को अगर आप मान लीजिए अगर इन में से 90% कोशन को भी आप solve कर दे रहें बिना दे के बिना पूछे तो इसका मतलब आप समझ जाना कि आपके इसमा 95% आ रहे हैं अगर आप नहीं कर पा रहे हो बिना देके आपको कहीं से देखना पड़ा है या कहीं से आप पूछना पड़ा है तो इसका मतलब समझ जाना कि आपके उतनी प्रिप्रेशन अच्छी नहीं है और आपको कहीं ना कहीं यह जो टाइम बचा हुआ है इस टराइमिं में बहुत ज्यादा श्टरखल करना बड़ेगा तो जी यहां पे यह एक कॉस्चंस है फटर्ट चैप्रस के मैट्रिक्स के और इस मैट्रिक्स के जो कॉस्चंस है इस में से बहुत सारे सॉन्चंस मैं ने सॉल्प कर दिया है प्लेलिस्ट में जाके आप वीडियो देख सकते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टन कोश्टन सफ डिटर्मिनेंट के मुस्ट इंपॉर्टन कोश्टन है यह कुछ जो या तो एक्जाम में पूछे गई या इस बार पूछे जाने के संबाब नहीं कि कुछ नमर्फ फिप्ट है इस भी बहुत बार पूछे गई गोश्टन तो इसको भी अप्सॉल्व कर लेना एक कोश्टन अगर आप एट माक्स चाहते हैं आप चाहते कि आपके इस बार बोड़ इकजाम में कितना एट माक्स कंफर्म हो तो एक कोश्टन आप भी वीडियो से इसके सॉल्व करना है यह आपको इसका मैथड देखना है किस तरीके से सॉल्व करना है वो आपको सीखना है अगर आपने सीख लिया तो समझ लीजिए आपका इस बार एट माक्स तो कंफर्म है क्योंकि एक कोश्टन आपका इसमें से पक्का पूछा जाएगा डेफिनेटली हंडेड वन परसें अगर आप इनवर्स निकालना सीख जाते हैं तो इसका मतब आपके 5 माक्स गंफर्म है एक कोश्टन इसका इस तरीके से भी पूछा जाता है पक्का इंडेफिनेटली पूछा जाता है ठीक है इसके अलाबा जाता है कंटिनुटी के बहुत सारे कोश्टन मैंने सॉल्व कर वीडियो प्लेइस्ट में आपको मिल जाएगा वहांसे जाके आप देख सकते हैं अगर अपने नहीं देखा अभी तक ठीक है तो यह ब्रोलेस्टेष्ट के इतने सारे प्रक्टिस कर लेंगे तो आपको करना आज आएगा फिर उसके बाद चाहें कितना ही डिफिकल्ड डि Uyukay fruit की बात करेंगे तो चार marks का कोशन पक्कप पूच जाता है ये स्में से कोशन आप एक भी छोड़ना मत ठीक है तो ये कुछ सिद्ध करने वाले कोशन ये भी most important है इन सारे कोशन को भी आप छोड़ना मत इसको भी solve कर लेना इसके अब अलाबा आता है हम समाकलन के अनुपरियोग समाकलन के अनुपरियोग में सबसे पहला कोशन है हमारा increasing and decreasing rate of change का questions दे रखे यह जो questions आने की संभावना है यह आ चुके हैं six chapters से उन सारे questions का मैंने यह series बनाया है तो यह भी most important question है इनको भी solve कर लेना ठीक है इसमें से मैं अगर बताओं कि most and most important question मैं आपको यहां से दिखा दो इस six chapters के यह वाले question जो है most and most important question number जैसे यहां पर है question number 20, 21, 22, 23 यह सारे questions आप छोड़ना मत इसमें से भी अगर इसमें से question करके जाते हैं तो पांच इसमें से question या तो पांच number में पूछता है आपका या तो आठ नमबर में पूछता तो एक question definitely आएगा इस तरीके के इन में से तो यह question सारे अपसॉल्ब कर लेना आपके आठ नमबर confirm है एक मार्क्स के लिए समाकरलन से यह questions मैंने कुछ सेलेक्ट कर रहा है एक मार्क्स में जो एक मार्क्स में आपके पूछे जाते हैं इसमें से यह वाले जो question नमबर फर्स्ट है question नमबर आपका first यह बहुत ही most and most important है very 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 important question है क्योंकि अब तक मैंने जितने भी unsault paper कराए है उसमें से कम से पांस से च्छे बार यह question रिपीट हुआ है तो इसका मतब समस्कते कि यह कितना important question है यह आपका ncati का question है ncati का जो उधार number है वो है यह आपको मिल जाएगा तो इसके लावब यह सारे important questions है किसके integration के कुछ important question integrations का उपर दे रखा है यह आपको मिल जाएंगे यह कुछ important questions है यह जो questions आपके पूछा है यह आपका exercise wise है exercise के recording मैंने यहाँ पर question चाटाता है यह important question है तो यह सारे कुल मिलाके 5 chapter के questions हमारे पास important question है इसका पीडियाप का जो link है वो description में दे रखा हूँ comment section में भी दे दूँगा मैं वहाँ से जाके आप इस पीडियाप को download करना और इसके जितने भी question है एक या दो दिन के अंदर अंदर इसको finish कर देना इसके अलाबा next 2-4 videos में दूँगा अलग-अलग chapters के most important questions के तो जितनी भी में most important questions का videos आपको दूँगा सारे videos को देखना और उनमें जो pdips आपको मिलेगा उन pdips में जो भी questions दे रिकोंगे उसको इमानदारी के साथ खुद से try करना प्लस जो most important questions है 50 questions मैं और चाटूँगा इसमें से जितरी भी हमारे पास question है इस most important 50 questions का मैं एक series बनाऊंगा वीडियो बनाऊंगा जो मैं आपको जल्द ही दे दूँगा एक दिन में या सामके अंदर-अंदर आपको वीडियो मिल जाएगा टेंशन मत लिजिए प्रिप्रेशन कीजिए बहुत अच्छा प्रिप्रेशन कीजिए डेफिनेटली मैं आपके 90 प्लस मार्क्स ला दूँगा अगर मेरी सुदा मेरी कहन उसर प्रैक्टिस करते हैं तो चलिए फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ अपते के लिए जाहिन जाबारत अगर हाँ व